ओ मैंग रिंग लिंग चामुंडाय विच्चे नमहा आपका स्वागत है आपके अपने चैनल वास्तुगुरु में वास्तुगुरु चैनल आपकी स्रद्धा को ध्यान में रखते हुए समस्त 51 शक्ती पीठ के बारे में आपको बताने जा रहा है इसके क्रमश 51 एपीसोड होंगे और प्रत्यक एपीसोड में एक शक्ती पीठ की समपुर्ण जानकारी आपको दी जाएगी जैसा कि देवी पुरा अथवा महाभागत में कहा गया है माशक्त का ध्यान करते हुए आप समस्त 51 शक्ती पीठों के बारे में सुने और जाने इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करें एवं बेल आइकान जरू दबाईए जिससे आने वाले एपीसोड की पहली सूचना आपको मिल सके यदि आप वास्त शास्त्र से सम्मंधित किसी भी प्रकार की शंका का समाधान करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर वाट्सेप कर सकते हैं आइए सर्व प्रथम जानते हैं कि शक्ती पीठ के बारे में देवी पुराण में कौन सा श्लोक कहा गया है पीठानी चैक पंचाशद भवन्मुनी पुंगव अंग प्रत्यंग पातेन चाया सत्या महीतले शक्ती पीठों की इस उद्भव कथा का वरणन कहीं कहीं संक्षेप में और कहीं विस्तार से विभिन्न पुराणों एवं शाक्त शैव ग्रंथों में पाया जाता है इनकी संख्या भी भिन्न भिन्न बताई गई है जैसे तंत्र चूड़ा मड़ी में शक्ती पीठों की संख्या बावन बताई गई है देवी भागवत में 108 और देवी गीता में 72 कुछ अन्य ग्रंथों में भी पीठों की संख्या भिन्न भिन्न पाई जाती है किन्तु देवी पुरान महाभागवत में शक्ति पीठों की संख्या 51 बताई गई है अब आईए जानते हैं कि शक्ति पीठ का निर्माण कैसे हुआ जब महादेव शिवजी की पतनी सती अपने पिता राजा दक्ष के यग्य में अपने पती के अपमान को सहन नहीं कर पाई तो उसी यग्य कुंड में कूद करके भस्म हो गई जब भगवान शंकर को यह पता चला तो उन्होंने अपने गण वीर भद्र को भेज कर यग्य इस्थल को उजार दिया और राजा दक्ष का सिर काट दिया बाद में शिवजी अपनी पत्नी सती के जले हुए शव को लेकर विलाप करते हुए सभी ओर घूमते रहे उनका मोह भंग करने के लिए भगवान विश्णुजी ने सुदर्शन चक्र चलाया जहां जहां माता के अंग और आभूशन गिरे वहां वहां शक्ति पीठ निर्मित हो गए इन सभी 51 इस्थानों पर जगदंबा भवानी के विभिन रूपों की उपासना की जाती है जन्वानस में परंपरागत रूप से इन सभी शक्ति पीठों का बड़ा महत्व है इन शक्ति पीठों का इस्थान वहां की अधिश्ठात्री शक्ति एवं भैरव का नाम तथा भगवती के किस अंग अथवा आभूशन आधिका कहां पतन हुआ था इसका विवरण विभिन ग्रंथों तथा जन सुरुति के आधार पर प्राप्त होता है प्राप्त विवरणों के आधार पर इन 51 शक्ति पीठों का संग्षिप्त परिचय वास्तु गुरु चैनल के द्वारा दिये जाने का प्रयास किया जा रहा है मा आधि शक्ति का ध्यान करते हुए आईए जानते हैं शक्ति पीठ स्री परवत के बारे में जिसके बारे में बहुत से भेद हैं एवं जानकारी बहुत ही कम उपलब्द है फिर भी हम सारी जानकारियों को प्रामाडिक रूप से आपके पास पहुचा रहे हैं वर्तमान में यह शक्ति पीठ लद्धाख केंद्र शासित प्रदेश के स्री परवत पर माना जाता है यहां पर माता के दाएं पैर की पायल गिरी थी कुछ विद्ध्वानों का कहना है कि यहां दक्षिन तल्प यानी कनपटी गिरा था इसकी शक्ति है स्री सुन्दरी और शिव को सुन्दरानंद कहा जाता है यहां पहुचने के लिए निकटम रेलवे इस्टेशन जम्मू तवी है एवं निकटम हवाई अड़ा लेह है दूसरी मान्यता के अनुसार यह शक्ति पीठ आंध्र प्रदेश के कुर्नूल जिले के स्री शैलम इस्थान पर दक्षिन गुल्फ अर्थात दाएं पैर की एड़ी गिरी थी तीसरी मान्यता के अनुसार कुछ विद्वान इसे असम के सिलहट से चार किलो मीटर दक्षिन पश्चिम अर्थात नैरित्य कोण में जौनपूर में मानते हैं हमारे शास्त्रों में यह तीन मानताएं हैं यहां की शक्ति स्री सुन्दरी और भैरव सुन्दरानन्द हैं आपको यह एपिसोड कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बतलाईएगा हम केवल वही जानकारी देते हैं जो की प्रामाडिक हो अगले एपिसोड में हम लोग पाँच में शक्ति पीठ विशा लाक्षी शक्ति पीठ के बारे में जानेंगे ऐसी ही प्रामाडिक जानकारी के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल वास्तोगुरू ओ मैंग रिंक लिंग चामुंडाय विच्चे नामहा